Hi friends, welcome to all और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है गाइस। तो आज का जो वीडियो है वो टंग पेपिलाइटिस से रिलेटेड है और टंग पेपिलाइटिस जो है पेशेंट के अंदर जो है वो क्यों डेवलप होता है, प्लस पेशेंट को इससे क्यों दिक्कत होती है, उसके पीछे हम क्या क्या कारण है उस पर भी बात करेंगे तथा इसके रेमेडी के ऊपर भी हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ कि जो टंग पेपिलाइटिस है मीन्स आपके पेपिला में इन्फ्लामेशन का होना, तो ये जो इन्फ्लामेशन है ये पेशेंट के अंदर डेवलप हो सकती है due to nutritional deficiency, due to any kind of viral fever, या फिर यूँ कहें कि पेशेंट की अगर कोई हिस्ट्री हो जिसमें कि टोबैको स्मोकिंग या गुटखा चीविंग हो, तो इन सब कारणों से वहाँ पे पेपिलाइटिस डेवलप हो सकता है। और इन सब में से अगर पेशेंट के अंदर कोई भी रीज़न डेवलप रीज़न प्रेजेंट नहीं हो तो वहाँ पे एक और फैक्टर वर्क करता है, तो वो फैक्टर है हमारा न्यूरैल्जिक प्रॉब्लम मीन्स नर्वल प्रॉब्लम। तो यहाँ पे जो इतने सारे फैक्टर मैंने बताए, तो टोटल जो मैंने यहाँ पे फोर फैक्टर को डिस्कस किया है, तो जो भी प्रॉब्लम है इन फोर फैक्टर में से भी आते हैं। प्लस एक और चीज़ है कि अगर पेशेंट के माउथ के अंदर अगर कोई बैक्टीरियल, फंगल या वायरल जो भी डिजीज़ है उसमें से अगर कोई डेवलप हो रहा है तो उसके कारण से भी टंग पेपिलाइटिस हो सकता है। और पेशेंट को जब ये प्रॉब्लम होती है तो पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत महसूस होती है, जिसमें कि मोस्ट कॉमन जो पेशेंट कंप्लेन करते हैं वो पेशेंट कंप्लेन करते हैं अपने फियर का, कि उन्हें डर है कि ये जो पार्ट है उनका कहीं वहाँ पे कैंसर ना डेवलप हो जाए तथा वहाँ पे बम्प बन गए हैं। पेशेंट का ये कंप्लेन होता है कि जो मेरे टंग है वहाँ पे जो है बम्प बन गए हैं तो मैं क्या करूँ। तो सबसे पहली चीज़ कि मैं ऐसे पेशेंट जो कंप्लेन करते हैं कि मुझे ये प्रॉब्लम है और इसके लिए आप कोई सॉल्यूशन बताएं, तो ऐसे पेशेंट्स के लिए मैं यही बताना चाहती हूँ कि अगर आपके फॉलिएट पैपिला यानी कि अगर आपके पोस्टेरोलेटरल सरफेस ऑफ टंग वहाँ पे कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप इसके लिए बिल्कुल भी वरीड ना हो, क्योंकि जो फॉलिएट पैपिला है वो सभी व्यक्तियों में पाया जाता है। इवन जो पैपिला है हमारे टंग के वो टोटल फोर टाइप्स के होते हैं, जिसमें फिलीफॉर्म, फंजीफॉर्म, फॉलिएट पैपिला और हमारा जो है सरकमवैलेट पैपिला। तो ये सारे पैपिला जो होते हैं वो हमारे टंग पे प्रेजेंट होते हैं, जिसमें से कि हमारे जो जो मुख्यतया जो हमारे टेस्ट बड को कंटेन करते हैं उसमें से जो फिलीफॉर्म पैपिला होते हैं, फॉलिएट पैपिला होते हैं और हमारे सरकमवैलेट पैपिला होते हैं। तो किसी भी इन्फेक्शन में ये अफेक्टेड हो सकते हैं, आपके टेस्ट ऑल्टर हो सकते हैं, आपके माउथ के अंदर सेंस मतलब आपको लगेगा कि वहाँ पे सूजन हो गई है, वहाँ पे पेन हो सकता है। कई पेशेंट ऐसे होते हैं जिनको कि वहाँ पे प्रिकिंग सेंसेशन होती है, मीन्स चुभन महसूस होती है। तो ऐसे पेशेंट जिनमें कि प्रिकिंग सेंसेशन है, कई पेशेंट को बर्निंग सेंसेशन हो सकता है।
तो ये सारे फैक्टर पे वर्क करना होता है। उसके बाद चीज़ों को आइडेंटिफाई करके medicine according to your situation आपको दिया जाएगा, क्योंकि मेडिसिन का जो रेजिम है वो हर व्यक्ति के लिए अलग अलग हो सकता है। ये ज़रूरी नहीं है कि आपके माउथ के अंदर जो पेपिलाइटिस है, हो सकता है ये फंगल इन्फेक्शन के कारण हो या फिर किसी और पर्सन के अंदर ये डेवलप हो रहा है तो हो सकता है वो न्यूरालजिक प्रॉब्लम के कारण हो। तो प्रॉब्लम को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है और आप लोग अपने मन से ये बात निकाल दें कि ये कैंसर तो नहीं हो जाएगा, ये कैंसर नहीं हो सकता है। हमारे माउथ के अंदर बहुत सारे फैक्टर प्रेजेंट हैं, जो बैक्टीरियल लोड है, जो हमारा फंगल प्रॉब्लम है, उन सब चीज़ों पे वर्क करना है। प्लस जैसे माउथ में हमारा क्या होता है कि किसी भी चीज़ में अगर आपकी इम्यूनिटी सप्रेस हो रही है किसी भी चीज़ के कारण, तो सबसे पहले वो इफ़ेक्ट, वो इम्प्रेशन अपने माउथ में ही सबसे पहले पेशेंट महसूस करता है, क्योंकि माउथ जो है काफ़ी सेंसिटिव होता है। तो आपको थोड़ा सा भी अगर कोई अल्सर या फिर कोई स्वेलिंग प्रेजेंट मौजूद होती है आपके माउथ के अंदर, तो वो आपको अनईजी फील करवाती है। तो जैसे कि मैं बता रही हूँ कि जो पेशेंट जो है, जैसे कि कुछ स्मोकर्स होते हैं या फिर कुछ गुटखा च्यूअर होते हैं, अगर उन्होंने अपनी हैबिट छोड़ दी है और उनके माउथ के अंदर कोई अल्सरेशन नहीं है, मीन्स अगर ये प्रॉब्लम विदाउट अल्सरेशन है, सिर्फ इनलार्जमेंट ऑफ फॉलिएट पेपिला है, तो आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। प्लस ऐसे पेशेंट जिनको कि ये हैबिट है, तो सबसे पहली चीज़ कि आप अपने हैबिट को क्विट कर दें। हैबिट को क्विट करने से क्या होगा कि जो क्रोनिक जो स्टिमुलस वहाँ पे मिल रहा था वो मिलना बंद हो जाएगा उस जगह पे, तो इरिटेशन का लेवल कम होगा, तो जो आप दवा लेंगे वो आप पे असर करेगी। अन्यथा आप दवा भी लेंगे और अपने हैबिट को भी कंटिन्यू रखेंगे तो उससे आपको कोई बेनिफिट नहीं होगा। प्लस जैसे कि मैं बता रही हूँ कि इस, इस तरह के केसेस में क्या होता है कि बर्निंग माउथ सिंड्रोम भी पेशेंट को मौजूद होता है और उन्हें समझ में नहीं आता है कि माउथ के अंदर जलन कुछ खाने से हो रहा है या अपने आप हो रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में एक प्रॉब्लम होती है कि इसको आइडेंटिफाई कैसे करें कि ये नर्वल प्रॉब्लम है। तो नर्वल प्रॉब्लम में क्या होता है, जैसे अभी मैं एक स्क्रीनशॉट शेयर कर रही हूँ, तो जब अर्ली ऑनसेट आपका किसी भी नर्वल प्रॉब्लम का और जो अर्ली ऑनसेट ऑफ डिजीज़ है, तो उसमें क्या होता है, कुछ सिम्टम्स होते हैं पेशेंट के माउथ के अंदर, तो उसमें एक प्रिकिंग सेंसेशन प्लस पेशेंट को बर्निंग सेंसेशन, ये दोनों मौजूद हो सकता है। और कई पेशेंट कंप्लेन करते हैं कि उन्हें आ, जो है आ, वहाँ पे इचिंग सेंसेशन भी होता है, मीन्स इचिंग यानी कि खुजलाने का मन करता है उस एरिया को, उस पार्ट को, टंग में या जिंजाइवा पे, ये कहीं भी हो सकता है माउथ के अंदर। तो ऐसे पेशेंट जिनका कि कोई फिक्स प्लेस नहीं है और ये सारे सिम्टम्स उनके अंदर है, तो हो सकता है कि वो उन्हें कोई बैक्टीरियल, फंगल और वायरल डिजीज़ ना हो, उन्हें जो है जो अर्ली ऑनसेट डिजीज़ है, नर्वल डिजीज़, उसके सिम्टम्स अपीयर हो रहे हैं।
और मोस्ट कॉमनली जो है ये फीमेल पेशेंट में ज़्यादा पाया जाता है। तो फीमेल पेशेंट जो होती हैं वो प्रोन होती हैं ज़्यादा नर्वल प्रॉब्लम के लिए, लेकिन कई बार मेल भी अफेक्टेड होते हैं। तो जैसा और एक अदर फैक्टर जो मैंने हैबिट का बताया वो तो है ही। तो अगर इन सब फैक्टर्स पे अगर आपको प्रॉब्लम महसूस हो रहा है किसी एक फैक्टर पे, तो आपको अपने निकटवर्ती जो स्पेशलाइज्ड डॉक्टर हैं उनसे जाके मिलें और उचित सलाह लें जिससे कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। और एक और चीज़ है कि अगर आप अपने डाइट को रीमॉडुलेट करते हैं, मीन्स अगर अपने आपने हैबिट क्विट कर दिया और प्रॉपर डाइट इनटेक कर रहे हैं, जो कि जो लाइकोपिन रिच डाइट मैं अपने पेशेंट्स में को भी एडवाइस करती हूँ और वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि वहाँ पे जो भी फैक्टर जो भी आपके यूँ कहूँ कि एंटीऑक्सीडेंट भी काफ़ी बेनिफिशियल है, जो कि आपके जो भी फ्री रेडिकल हैं, जो कि आप अगर हैबिट कंज्यूम कर रहे हैं तो उस फ्री रेडिकल का जो प्रेजेंस है आपके माउथ के अंदर, तो उन सबको ये न्यूट्रलाइज़ करता है। तो लाइकोपिन रिच डाइट एंटीऑक्सीडेंट आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। और इन सब के अलावा जो है डॉक्टरी सलाह आप ज़रूर लें, अपनी मर्ज़ी से और वीडियो सुन के इलाज ना लें, क्योंकि ये आपके लिए घातक हो सकता है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। Thank you so much for watching and if you like please share and subscribe my channel. Thank you so much.